जब जिस दिन देश के प्रधानमंत्री माई नरेद्र मोदी जी ने सपत लिए प्रधानमंत्री पत और उस सपत को लेकर जब संसद गए तो संसद को देश का पबित्र मंदिर मान करते हैं और उस प्रधाम में कहा कि ए संसद के मंदिर कानून के हम देश में इस आज़े nhất यो देश को सब्सक्राइब की ओर जाय एकता और अखंडता की ओर जाय और अखंड भारत का चित्र सामने पृष्प कुछ यह उन्होंने संकल पिलिया उन्होंने याद किया पंडित दीन्द्याल उपाध्याय को उन्होंने याद किया महात्मा गांधी को उन्होंने याद किया सर्दार बल्लब भाई पटेल को और भी तमाम ऐसे अधासिक पुर्षों को तो उसी स्मिरती में हम तो सोचते हैं कि सच में सभी महात्मा गांधी हो चाहें दीनद्याल उपाध्या हो, सर्दार बल्लब भाई पटेल हो, फिर सबकांस मानी नरे नर्मोधी प्रधान मंत्री के अंदर प्रवेश करके एक आत्मा के रूपे वो अवत्रित पुरुस्ति पाई देगा, मोधी के और आज जो कारे हो रहा है, यह बहुत बास्तम में अधासिक कारे है, जब देश के प्रणार मंत्री पंडित जवालाल नहरु बने, इसमें कुछ पैदा होता नहीं, कंकर पत्तर है, चले जाते हैं, लेकिन मोधी जी ने कहा, देश की एक एक इंची जमीन, पापस करेंगे, कहीं जाने नहीं देंगे, यह है मोधी जी का अब्यक्ता तो रुपा किस्टा